जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे। आज हम यहाँ पे करने वाले हैं आपके 35 प्लस Computer के एमसीक्यू करने वाले हैं, जो कि आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू हैं। दोस्तों एक, एक हमने प्रीवियस आपके वीडियो कल प्रोवाइड किया था, आपको अपलोड किया था, आप सभी ने देखा होगा, साइंस का था वो आपके, उसमें छो, छोटा सा एक मिस्टेक आपको देखने को मिला होगा। मैं सबसे पहले उसको करेक्ट करा देता हूँ, क्योंकि मेरे पास कमेंट आ रहे थे और मैंने रात रात में वो वीडियो अपलोड किया रिकॉर्ड करके, तो मैं थोड़ा सा फास्टली ध्यान नहीं दे पाया वहाँ पर, तो उसको मैं करेक्ट करा देता हूँ पहले। दोस्तों ये आप सभी देख सकते हैं ना, साइंस का क्वेश्चन था आपका। कल मैंने आपके यानी कि मॉर्निंग में वीडियो अपलोड हुआ था वो थ्री ए एम पे, तो आप सभी ने देखा होगा, अगर आप नहीं देखा देख लीजिएगा। उसका थर्टी वन क्वेश्चन था दोस्तों, बेरी बेरी रोग किस विटामिन की कमी से होता है। बाय मिस्टेक मैंने उसमें क्या करा दिया है आपको, विटामिन ए करा दिया है, तो आप सभी थोड़ा सा यहाँ पे करेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। इसके लिए I am sorry जो मिस्टेक हुआ है आपके, कभी कभी क्या होता है हो जाता है, चीज़ें बताना सही होता है पर बाय मिस्टेक हो गया, ठीक है। तो आप सभी थोड़ा सा करेक्ट कर लीजिएगा, मैंने पिन भी कर दिया है कमेंट में, बट अभी मुझे पता है उसमें कमेंट्स आएंगे, पर आप सभी इसे करेक्ट कर लीजिएगा। विटामिन बी राइट आंसर होगा, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं आज की क्लास को। दोस्तों क्वेश्चन शानदार क्वेश्चन है अगर हम देखें यहाँ पे, और आप सभी लास्ट तक जितने क्वेश्चन हम यहाँ पे करें सभी को आप लास्ट तक अटेम्प्ट कीजिएगा। जिस पैटर्न पे जिस पैटर्न पे क्वेश्चन आपके पूछे जा रहे हैं सेम पैटर्न पे मैं आपको यहाँ पे क्वेश्चन करा रहा हूँ, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं दोस्तों। फर्स्ट क्वेश्चन आपका है यहाँ पे कि निम्नलिखित में से कौन स्प्रेडशीट से संबंधित नहीं है। स्प्रेडशीट से संबंधित नहीं है आपके। आप सभी को पहला ऑप्शन मिलता है वर्कशीट, सेकंड ऑप्शन मिलता है आपको सेल, थर्ड ऑप्शन मिलता है आपके फॉर्मूला, फोर्थ ऑप्शन मिलता है आपके वायरस डिटेक्शन। तो आप सभी को जानकारी है दोस्तों कि स्प्रेडशीट में अगर हम देखें तो आपके दिए गए शब्दों, दिए गए ऑप्शंस में से वर्कशीट, वर्कशीट आपका राइट है, ठीक है। वर्कशीट होती है आपके स्प्रेडशीट में, फॉर्मूला होता है, सेल होता है। बट अगर हम बात करें डी ऑप्शन की, वायरस डिटेक्शन, दोस्तों वायरस डिटेक्शन अगर हम बात करें तो ये आपके स्प्रेडशीट से संबंधित नहीं है, ठीक है। डी आंसर आपका करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। टेक्स्ट डॉक्यूमेंट को बनाने, एडिट करने, फॉर्मेट करने, स्टोर करने, रिट्रीव करने एंड प्रिंट करने के लिए कुल शब्द मिलाकर एक शब्द कौन सा है? कुल शब्द मिलाकर एक शब्द कौन सा है आपके इनमें से जिसमें एडिट, फॉर्मेट, आपके स्टोर, रिट्रीव, प्रिंट, बात की, की किसकी की गई दोस्तों? टेक्स्ट डॉक्यूमेंट की की गई। किसकी बात की गई? टेक्स्ट डॉक्यूमेंट की की गई। तो आप सभी को ध्यान रखना है दोस्तों, टेक्स्ट डॉक्यूमेंट की जब बात की जाए edit, format, store, retrieve and print, तो आप सभी को याद रखना है वर्ड प्रोसेसिंग होगा आपका, ठीक है। वर्ड प्रोसेसिंग में अगर हम देखें तो टेक्स्ट डॉक्यूमेंट से रिलेटेड आप सभी ये वर्क कर पाएंगे। तो आपका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन फर्स्ट होगा। दोस्तों जितने भी क्वेश्चन करें ना, आप सभी क्वेश्चन को करने के बाद आप स्पीड के साथ क्वेश्चन को कीजिए, बट सभी क्वेश्चन को कीजिए और लास्ट में आप सभी बताइए कि आपने कितने करेक्ट किए हैं खुद से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पे कि रो एंड आपके देखें तो कॉलम, रो एंड कॉलम का जो इंटरसेक्शन होता है इसे क्या कहते हैं। देखिए ऑप्शंस में से जैसे सेल हो गया, स्प्रेडशीट हो गया, वर्कशीट हो गया, फॉर्मूला हो गया। दोस्तों आप सभी को याद रखना है रो एंड कॉलम का इंटरसेक्शन आपसे पूछा गया है, रो एंड कॉलम का इंटरसेक्शन आपसे पूछा गया है दोस्तों, आप सभी को याद रखना है यही तो कहलाता है आपका सेल। क्या कहलाता है दोस्तों? सेल कहलाता है। अगर हम बात करें रो और कॉलम को, आप जब इसे एक तरह से इंटरसेक्शन करेंगे, जैसे कि आप देख सकते हैं इस तरह से ये जो बॉक्स बन पा रहा है ना, यही आपके कहलाता है दोस्तों सेल। ठीक है, तो आप सभी को याद रखना है रो एंड कॉलम का इंटरसेक्शन जिसे हम क्या कहते हैं दोस्तों, कहते हैं सेल। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है उन फॉर्मों को क्या कहते हैं जिसका प्रयोग हम बिजनेस के डेटा को व्यवस्थित करने के लिए करते हैं। बिजनेस रिलेटेड अगर हम देखें तो आपके वर्क करते हैं, उन फॉर्म को क्या कहते हैं जिसमें हम अगर हम बात करें जिसका प्रयोग बिजनेस के डेटा को व्यवस्थित करने के लिए करते हैं। स्प्रेडशीट, वर्कशीट या आपके बिजनेस फॉर्म या रजिस्टर। राइट आंसर है दोस्तों आप सभी का। देखिए ऑप्शन आपको दिए गए बिजनेस फॉर्म पर, बिजनेस फॉर्म ऐसा आप सभी आंसर नहीं करेंगे, आपका जो राइट आंसर होगा ना दोस्तों स्प्रेडशीट आपका राइट आंसर होगा। ठीक है, स्प्रेडशीट अगर हम देखें तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, जिसमें आप बिजनेस रिलेटेड आपके डेटा रिलेटेड आप सभी वर्क करते हैं। ठीक है, जो आप रो कॉलम डेटा मेंटेन करते हैं वो एक तरह से आपका यहाँ पे स्प्रेडशीट या आपका देखें तो फर्स्ट आंसर आपका करेक्ट आंसर है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, जो रो और कॉलम में व्यवस्थित डेटा होता है इसको मैनिपुलेट कर मैनिपुलेट करता है उस टूल को क्या कहते हैं? उस टूल को क्या कहा जाता है जो रो और कॉलम को कॉलम में व्यवस्थित जो डेटा होता है उसको मैनिपुलेट करता है, यानी कि database, record manager, presentation mechanism, spreadsheet, word processing document. दोस्तों आप सभी याद रखिएगा, अगर हम बात करें इसे क्या कहते हैं, इसे कहते हैं दोस्तों स्प्रेडशीट। इसे क्या कहा जाता है दोस्तों? स्प्रेडशीट कहा जाता है, जो रो और कॉलम में व्यवस्थित डेटा को मैनिपुलेट करता है, इस टूल को कहते हैं स्प्रेडशीट। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब मदरबोर्ड पर अलग अलग कंपोनेंट्स समानांतर यानी कि पैरेलल इलेक्ट्रिक कंडक्टिंग लाइनों के सेटों में आपस में जुड़े रहते हैं, इन लाइनों को क्या कहते हैं दोस्तों? कंडक्टर्स कहते हैं, बेसिस कहते हैं या कनेक्टर्स कहते हैं। जो मदरबोर्ड पर अलग अलग कंपोनेंट्स होते हैं पैरेलल इलेक्ट्रिकल कंडक्टिंग लाइनों के सेटों में आपस से जुड़े रहते हैं दोस्तों, इन्हें कहा जाता है बेसिस। इन्हें क्या कहा जाता है दोस्तों? इन्हें कहा जाता है बेसिस। तो आप सभी का राइट आंसर है ऑप्शन बी। ठीक है, बी आंसर आप सभी का करेक्ट आंसर हो जाएगा दिए गए ऑप्शंस में से। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टोरेज डिवाइस के मेन फोल्डर को क्या कहते हैं? जो मेन फोल्डर होता है स्टोरेज डिवाइस का मेन फोल्डर जो होता है उसे क्या बोलते हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अगर हम देखें, स्टोरेज डिवाइस का मेन फोल्डर क्या कहलाता है दोस्तों? इसे कहते हैं रूट डायरेक्टरी। इसे क्या बोलते हैं दोस्तों? रूट डायरेक्टरी बोलते हैं। जैसे कि फिर आपकी सब डायरेक्टरी एंड यहाँ पे देखें तो जो मेन फाइल होती है ना, आपके मेन जो फोल्डर होता है उसे रूट डायरेक्टरी बोला जाता है। आप सभी का राइट आंसर होगा ऑप्शन फर्स्ट। फाइल को अगर हम देखें अक्सर क्या कहते हैं? डिवाइस कहते हैं, डॉक्यूमेंटेशन कहते हैं, विजार्ड कहते हैं, डॉक्यूमेंट कहते हैं। देखिए फाइल की बात की गई दोस्तों, फाइल की अगर हम बात करें, फाइल को अक्सर हम क्या कहते हैं दोस्तों? फाइल को अगर हम देखें अक्सर हम फाइल को आपके डॉक्यूमेंट कहते हैं। ठीक है, फाइल को अक्सर हम क्या कहते हैं?
फाइल को हम डॉक्यूमेंट कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर जो न्यूमेरिकल और स्टेटिस्टिकल कैलकुलेशन के लिए सर्वाधिक प्रयोग होता है? आपके न्यूमेरिकल के लिए, स्टेटिस्टिकल के लिए, कैलकुलेशन के लिए अगर हम देखें सर्वाधिक प्रयोग होता है। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर की बात की गई दोस्तों, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर की बात की गई है तो डेटाबेस तो आपका नहीं होगा, पावर पॉइंट भी अगर हम देखें तो नहीं होगा, फिर आपका देखें तो करेक्ट आंसर होगा दोस्तों स्प्रेडशीट। स्प्रेडशीट में आप न्यूमेरिकल स्टेटिस्टिकल कैलकुलेशन के लिए सर्वाधिक प्रयोग होता है आपका स्प्रेडशीट, ठीक है। तो आप सभी का राइट आंसर है ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परस्पर संबंधित रिकॉर्डों के समूह को क्या कहते हैं? परस्पर संबंधित रिकॉर्डों के समूह को क्या कहते हैं? स्प्रेडशीट कहा जाता है, डेटाबेस कहा जाता है, यूटिलिटी फाइल कहा जाता है। देखिए परस्पर संबंधित रिकॉर्ड के समूह को क्या कहा जाता है दोस्तों, आप सभी को याद रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। अगर हम देखें तो डेटाबेस कहा जाता है दोस्तों। इसे क्या कहा जाता है? इसे कहा जाता है डेटाबेस, ठीक है। बी आंसर आप सभी का राइट आंसर है। देखिए ऑप्शंस में से परस्पर संबंधित रिकॉर्ड के समूह को कहते हैं डेटाबेस, ठीक है। सेकेंड ऑप्शन आप सभी का करेक्ट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो नई स्लाइड के लिए शॉर्टकट की होती है, most important question. Shortcut key से रिलेटेड मैंने आपको कंप्लीट वीडियो प्रोवाइड कर दिया है दोस्तों, आप सभी देख लीजिएगा। मैं कमेंट में लिंक भी पिन कर दूंगा तो आप सभी देख लीजिएगा। शॉर्टकट कंप्लीट, उस वीडियो के बाहर कुछ भी नहीं है, जितना भी आपकी जितने भी इंपॉर्टेंट है मैंने सब कुछ डिस्कस कर दिया है, ठीक है। नई स्लाइड के लिए शॉर्टकट की दोस्तों क्या होती है, आप सभी को याद रखना है, कंट्रोल प्लस एन होती है, कंट्रोल प्लस एन होती है दोस्तों। कंट्रोल प्लस ओ किसके लिए होती है दोस्तों, आप सभी को याद रखना है, कंट्रोल प्लस ओ ओपन के लिए होती है, किसी डॉक्यूमेंट को ओपन करने के लिए। कंट्रोल प्लस एस किसके लिए होती है दोस्तों, आप सभी को पता है, कंट्रोल प्लस एस सेव के लिए होती है। किसके लिए होती है दोस्तों, सेव के लिए होती है। कंट्रोल प्लस आर किसके लिए होती है दोस्तों, याद रखना है आप सभी को, कंट्रोल प्लस आर होती है राइट अलाइनमेंट के लिए, ठीक है, राइट अलाइनमेंट के लिए कंट्रोल प्लस आर होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी भी वर्ड के नीचे जो लाल लाल लाइन होती है वो क्या दर्शाती है? स्पेलिंग में गलती है, ग्रामर में गलती है, एड्रेस ब्लॉक है, इनमें से कोई नहीं। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, आप जैसे कि यहाँ पे मैंने कुछ वर्ड लिखा, उसमें मैंने थोड़ा सा मिस्टेक कर दिया, तो उसमें जो नीचे आपके एक रेड लाइन दिखेगी, आपने कई बार टाइपिंग किया होगा, टाइपिंग में ऐसा होता है, ठीक है। यहाँ पे अगर हम देखें वो जो रेड लाइन दिखती है ना, वो स्पेलिंग की मिस्टेक के लिए होती है। इससे एक फंक्शन की भी मैंने आपको बताया था दोस्तों, याद रखिएगा, एफ सेवन, एफ सेवन, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम देखें स्पेलिंग में गलती के आपकी रेड लाइन दिखती है और ग्रामर में जब गलती होती है तो ग्रीन लाइन दिखती है, ठीक है, याद रखिएगा आप सभी। तो स्पेलिंग की बात की गई है तो आपको याद रखना है स्पेलिंग में गलती के लिए रेड लाइन दिखता है आपके वर्ड के नीचे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ड रैप की क्या विशेषता होती है? वर्ड रैप क्या होता है दोस्तों? प्रीवियस वीडियो में भी मैंने आपको इससे क्वेश्चन कराया था दोस्तों। वर्ड रैप क्या होता है आपको याद रखना है दोस्तों, जरूरत होने पर क्या होता है दोस्तों, टेक्स्ट को अगली लाइन में ऑटोमेटिक भेज देता है, ठीक है, अगली लाइन में ऑटोमेटिक भेज देता है, ऐसा आपके ऑप्शन रहता है वर्ड रैप, ठीक है। वर्ड रैप के थ्रू क्या होता है दोस्तों, जैसे कि कोई भी मैंने लाइन लिखी और वो एडजस्टमेंट के कारण आपके नीचे आ जाता है, पर अगर आपके वर्ड रैप एक्टिवेट रहेगा तो वो आपके सही से सेटलमेंट हो जाएगा, उसका एक तरह से अगली लाइन में वो ऑटोमेटिक हो जाएगा। वर्ड रैप ये सुविधा होती है। चलिए नेक्स्ट है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में कौन सा फंक्शन जो लॉजिक की के रूप में पारित मानों में सबसे बड़े मान को लौटाती है? आपके सबसे बड़े मान को इनमें से कौन से लौटाती है? हाईजेस्ट, मोर, हाई या मैक्स, जिसे हम बोलते हैं मैक्सिमम। ठीक है, तो आपको राइट आंसर क्या करना है दोस्तों? मैक्सिमम, जो कि सबसे बड़े मान को लौटाती है। ठीक है, डी आंसर आप सभी का करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों, वर्ड डॉक्यूमेंट में वाक्य के जो फॉन्ट होते हैं, फॉन्ट को बदलने के लिए किस मेनू को सेलेक्ट करते हैं? फॉर्मेट मेन्यू को, एडिट मेन्यू को, इंसर्ट मेन्यू को या इनमें से कोई नहीं। वर्ड डॉक्यूमेंट की बात की गई है फॉन्ट को बदलने के लिए, इसके लिए इसके लिए आपका शॉर्टकट की भी मैंने आपको बताया था दोस्तों, क्या बताया था आपको बताइएगा थोड़ा सा। कंट्रोल प्लस, कंट्रोल प्लस दोस्तों, कंट्रोल प्लस आपके क्या बताया था? हाँ बिल्कुल राइट है आपका। ठीक है, फॉर्मेट मेनू अगर हम देखें तो फॉर्मेट मेनू आपका हो जाएगा करेक्ट आंसर। फॉर्मेट मेनू आप सभी का राइट आंसर है। फॉन्ट डायलॉग बॉक्स के आपको बताया था मैंने कंट्रोल प्लस डी। ठीक है, फॉर्मेट मेन्यू आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, एक्सेल वाई प्रोग्राम है जिसका प्रयोग तैयार करने के लिए किया जाता है, डेटाबेस, टेक्स्ट डॉक्यूमेंट, स्प्रेडशीट या स्लाइड प्रेजेंटेशन। दोस्तों एक्सेल के लिए अगर हम देखें किसका प्रयोग किया जाता है, किसको तैयार करने के लिए प्रयोग किया जाता है दोस्तों? स्प्रेडशीट, स्प्रेडशीट के लिए किया जाता है। ठीक है, स्प्रेडशीट के लिए अगर हम देखें तो एक्सेल का प्रयोग करते हैं दोस्तों। सी आंसर आपका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि किसी डॉक्यूमेंट को बनाने के बाद उसमें कुछ एडिट किया जाए तो इसका अर्थ क्या है? डॉक्यूमेंट को सेव करना, डॉक्यूमेंट को प्रिंट करना, डॉक्यूमेंट को करेक्ट करना या डॉक्यूमेंट को स्कैन करना। दोस्तों किसी भी डॉक्यूमेंट को बनाने के बाद उसमें कुछ एडिट किया जाता है तो इस तरह से डॉक्यूमेंट को करेक्ट करना, डॉक्यूमेंट को करेक्ट करना। ठीक है, सी आंसर आप सभी का करेक्ट आंसर हो जाएगा दिए गए ऑप्शंस में से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एक्सेल में सेल का पहचान करता है? एक्सेल में सेल का पहचान कौन करता है? फॉर्मूला करेगा क्या, नाम करेगा क्या, लेवल करेगा क्या, एड्रेस करेगा, कौन करेगा? देखिए दोस्तों एक्सेल में सेल का पहचान कौन करता है? सेल आपके देखिए जैसे कि आपने देखा होगा ए सिक्स हो गया, ठीक है, ए सिक्स बी सिक्स, इस तरह से जो आपने देखा था ना एड्रेस, तो ये क्या कहलाता है दोस्तों? एड्रेस कहलाता है। सेल की पहचान यही करता है एड्रेस, ठीक है, कि किस सेल में क्या एंटर करना है, इससे आपके पहचाने जाते हैं। ठीक है, डी आंसर आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में रिप्लेस ऑप्शन किस मेनू में उपलब्ध होता है दोस्तों? Most important question, Microsoft Word में रिप्लेस ऑप्शन किस मेनू में उपलब्ध होता है? तो सब सभी को याद रखना है, रिप्लेस मेनू जो होता है ना आपके एडिट मेनू में उपलब्ध होता है। किसमें उपलब्ध होता है दोस्तों? एडिट मेनू में उपलब्ध होता है रिप्लेस ऑप्शन। एंड दोस्तों आप सभी को इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर आप सभी को इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अगर हम देखिए इस तरह से और भी वीडियो प्रोवाइड किए जाए एग्जाम से पहले पहले, तो आप सभी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, जिससे रिस्पांस अच्छा मिलेगा और भी ज़्यादा मैक्सिमम नंबर्स में अगर हम देखें तो वीडियो आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। और थोड़ी सी अगर कहीं भी किसी भी वीडियो में थोड़ी सी अगर मिस्टेक होती है तो मैं उसको पिन कर देता हूं, तो आप एक बार कमेंट जरूर चेक कर लिया करिए। ठीक है, कमेंट आप सभी ज़रूर चेक किया के लिए, अगर कोई भी गलती आपको लगती है तो मैं उसको ज़रूर पिन कर देता हूँ, अगर नहीं भी कर पाता हूँ तो आप सभी कमेंट करके बता सकते हैं। ठीक है, बी आंसर आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, वर्ड में किसी शब्द पर कितने बार क्लिक किया जाए तो वह सेलेक्ट हो जाता है? एक बार क्लिक करने पर, दो बार क्लिक करने पर, तीन बार या इनमें से कोई नहीं। दोस्तों कोई भी वर्ड लिखा हुआ है उसमें कितनी बार क्लिक करें कि आपके वो सेलेक्ट हो जाएगा? दोस्तों दो बार क्लिक करने पर। अगर आपको उसको दो बार आप क्लिक करेंगे तभी वो वर्ड सेलेक्ट होगा, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अगर हम देखें, ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने की संभावना ज़्यादा रहती है। नेक्स्ट है, वर्ड में अपने पिछले एक्शन को रिवर्स करने के लिए किस कमांड का प्रयोग किया था? दोस्तों पूछा गया है क्वेश्चन में कि पिछले एक्शन को रिवर्स करने के लिए। दोस्तों पिछले एक्शन को रिवर्स करने के लिए अगर हम देखें कौन सा कमांड प्रयोग किया, इसके लिए शॉर्टकट की क्या होती है आप कमेंट करके बताइएगा दोस्तों। शॉर्टकट की क्या होती है? सबसे पहले अगर हम देखें तो अंडू इसका राइट आंसर है। इसकी शॉर्टकट की क्या होती है? इसकी शॉर्टकट की क्या होती है दोस्तों? रेडियो की मैं आपको बता देता हूँ, control plus X, control plus आपके बाई होती है, सॉरी एक्स तो आपके कट की होती है, कंट्रोल प्लस एक्स तो होती है आपके कट की, बाई जो होती है ना आपके देखो रीडू की होती है, पर आपको अंडू की बताना है। इसकी शॉर्टकट की क्या होती है दोस्तों कमेंट करके बताइएगा। आप सभी कमेंट ज़्यादा से ज़्यादा क्या करिए दोस्तों, जितने क्वेश्चन यहाँ पे पूछे जाएँ। नेक्स्ट, टेक्स्ट में आपकी पोजीशन को कौन दिखाता है? ब्लिंकर दिखाएगा, कर्सर दिखाएगा, कॉजर दिखाएगा, पॉइंटर दिखाएगा। टेक्स्ट में आपकी पोजीशन को कौन दिखाता है दोस्तों? याद रखिएगा, टेक्स्ट में आपकी पोजीशन को कर्सर दिखाता है। आपने एरो देखा होगा ना, एरो टाइप का जो होता है यही आपके टेक्स्ट की पोजीशन को दिखाता है कि कहाँ पर आपका कर्सर है, वहाँ से आप टाइप करेंगे, ठीक है, कर्सर दिखाता है। नेक्स्ट है प्रिंट प्रीव्यू का अर्थ क्या होता है दोस्तों? प्रिंट प्रीव्यू का अर्थ डॉक्यूमेंट को कलर करना है, डॉक्यूमेंट को सेव करना है, डॉक्यूमेंट को डिलीट करना, प्रिंट होने पर डॉक्यूमेंट कैसा दिखेगा ये देखना। क्या होता है दोस्तों? आसान सा है क्वेश्चन कि प्रिंट प्रीव्यू का क्या अर्थ होता है दोस्तों, याद रखिएगा प्रिंट प्रीव्यू का अर्थ होता है कि प्रिंट होने पर डॉक्यूमेंट कैसा दिखेगा। आपने प्रिंट, आपने कोई भी डॉक्यूमेंट कुछ भी तैयार किया, उसको आपको प्रिंट प्रीव्यू पर जब आप करेंगे तो वो दिखेगा आपको। जैसे कि कभी-कभी क्या होता है दोस्तों, जब आप वाटरमार्क, इसमें जैसे मैंने वाटरमार्क लगाया ना, ये आपको नॉर्मल वे में नहीं दिखेगा। जब आप उसको प्रिंट प्रीव्यू पे करेंगे ना तो प्रिंट प्रीव्यू में दिखने लगता है, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है। चलिए डी आंसर आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट लगे तो आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। चलिए नेक्स्ट है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में किसके द्वारा किसी सेल को एड्रेस पता किया जाता है? किसके द्वारा किसी सेल का एड्रेस पता किया जाता है? अभी मैंने आपको बताया ये चीज़ें, ठीक है। किसके द्वारा किया जाएगा? रो और कॉलम। दोस्तों रो और कॉलम, जैसे कि मैंने ए सिक्स बताया ना, ए हो गया रो एंड आपके सिक्स जैसे हो गया कॉलम। तो ये जो नंबर्स होते हैं ना आपके, यही बताते हैं आपके रो और कॉलम को, और इसी से पता चलता है सेल का एड्रेस, क्योंकि इन्हीं का इंटरसेक्शन कहलाता है सेल, ठीक है। ये चीज़ें याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट है, ओपन प्रिंट और सेव बटन किस टूल बार में उपलब्ध होते हैं? ओपन प्रिंट और सेव बटन जो होते हैं दोस्तों किस टूल बार में उपलब्ध होते हैं? आपको याद रखना है दोस्तों स्टैंडर्ड टूल बार में। किसमें उपलब्ध होते हैं? स्टैंडर्ड टूल बार में उपलब्ध होते हैं। दोस्तों ओ के लिए आपको मैंने शॉर्टकट की बताया कंट्रोल प्लस ओ, प्रिंट के लिए दोस्तों मैंने आपको शॉर्टकट की बताया कंट्रोल प्लस पी, सेव के लिए दोस्तों मैंने शॉर्टकट बताया आपको कंट्रोल प्लस एस, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में डॉक्यूमेंट का नाम कहाँ पर शो होता है? डॉक्यूमेंट का नाम दोस्तों कहाँ पर शो होता है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में? माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में दोस्तों डॉक्यूमेंट का नाम जो शो होता है ना, टाइटल एंड टास्क बार में। कहाँ पर होता है दोस्तों? टाइटल एंड टास्क बार में शो होता है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में डॉक्यूमेंट का नाम, ठीक है। नेक्स्ट है, एक्सेल का एक्सटेंशन क्या होता है दोस्तों? एक्सेल का एक्सटेंशन, आपको अब अगर हम बात करें डॉट एक्स एल एस एक्स, ये भी अगर हम देखें तो शॉर्ट जो एक तरह से इसका एक्सटेंशन मिलता है आपको, तो वो भी आपका करेक्ट आंसर होगा। बट दिए गए ऑप्शंस में से डॉट एक्स एल एस अगर हम देखें तो करेक्ट आंसर है, ठीक है, डॉट एक्स एल एस। नेक्स्ट है, नया डॉक्यूमेंट का टेम्पलेट कैसा होता है? General template, blank template, letter template. बहुत ही आसान सा क्वेश्चन दोस्तों, नया डॉक्यूमेंट का टेम्पलेट टेम्पलेट कैसा होता है दोस्तों? जब भी आप कोई नया डॉक्यूमेंट देखते हैं ना दोस्तों, वो एक तरह से ब्लैंक होता है, यही तो आपको बताना था, ब्लैंक टेम्पलेट। जब भी कोई डॉक्यूमेंट ओपन करेंगे न्यू, ब्लैंक होगा। नेक्स्ट है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड प्रोसेसिंग का कौन सा व्यू डॉक्यूमेंट में हेडर्स की हायरार्की को दर्शाता है? हेडर्स की हायरार्की को दर्शाता है आपका कौन सा view? Slide view, outline view, notes page view, slide show view. देखिए दोस्तों, कंप्यूटर जो आपके व्यू डॉक्यूमेंट में हेडर्स की हायरार्की को दर्शाता है वो दर्शाता है आउटलाइन व्यू। कौन सा दर्शाता है दोस्तों? आउटलाइन व्यू, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, निम्न में से कौन से कौन इनमें से वर्कशीट में सेल का रेक्टेंगुलर ग्रुप होता है, आपके आयताकार समूह होता है, सेलों का आयताकार समूह, cell reference, cell formula, cell value या सेल रेंज। दोस्तों जो आपके रेक्टेंगुलर समूह होता है ना, आपके एक तरह से सेल रेंज, सेल रेंज को दर्शाता है, ठीक है। वर्कशीट में सेलों का आयताकार रेक्टेंगल समूह सेल रेंज को दर्शाता है। नेक्स्ट है, बजट बनाए किए जाने हेतु इस्तेमाल किया जाने वाला जो सॉफ्टवेयर है उसे क्या कहते हैं दोस्तों? कोई भी बजट तैयार किया जा रहा है, कंपनी का कोई भी बजट तैयार किया जा रहा है, कितना खर्च आ रहा है इसमें, कितना आपके एक तरह से इतना इन्वेस्टमेंट हो रहा है, इस तरह की जो चीज़ें होती है ना दोस्तों, स्प्रेड सॉफ्ट स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर में इसका वर्क करते हैं, आपके स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर में इसका वर्क करते हैं, ठीक है, बजट बनाए जाने के लिए। सेल में दर्ज किए गए अंकों और सूत्रों को क्या कहा जाता है? लेवल्स कहा जाता है, न्यूमेरिक एंट्रीज कहा जाता है, इंटरसेक्शन कहा जाता है, टेक्स्ट कहा जाता है। यहाँ पे दोस्तों क्या बोला गया है, क्वेश्चन को समझिएगा। सेल में दर्ज किए गए अंक और सूत्र की बात की गई। अब अंक जो होते हैं तो ये आपके नंबर्स होते हैं, नंबर्स होंगे तो आपके न्यूमेरिक एंट्रीज होगा, नंबर्स होंगे तो आपके न्यूमेरिक एंट्रीज होगा, ठीक है। We answer आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस उदाहरण है किसका? हॉरिजेंटल पैरेलल सॉफ्टवेयर का, क्लोज सोर्स सॉफ्टवेयर का, वर्टिकल मार्केट सॉफ्टवेयर का, कंपाइलर का। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस किसका उदाहरण है आपके इनमें से? दोस्तों ये होता है आपके क्षितिज समांतर, यानी कि हॉरिजेंटल पैरेलल सॉफ्टवेयर का उदाहरण होता है आपके दोस्तों माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस। फर्स्ट आंसर आपका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है, किससे किसमें सेव्ड इन्फॉर्मेशन का कलेक्शन होता है? फोल्डर में, फाइल में, फाइल एक्सटेंशन में, इनमें से कोई नहीं। सेव्ड इन्फॉर्मेशन का जो कलेक्शन होता है ना दोस्तों, वो होता है आपके फोल्डर में। किसमें होता है दोस्तों? फोल्डर में होता है सेव्ड इन्फॉर्मेशन का कलेक्शन, ठीक है। फोल्डर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, वर्कशीट का जो बेसिक यूनिट है जिसे जिसमें आप डेटा एंटर करते हैं उसे क्या कहते हैं? फोल्डर कहेंगे, टैब कहेंगे, सेल कहेंगे। दोस्तों क्वेश्चन समझिएगा, वर्कशीट बोला है, वर्कशीट बोला है, ठीक है। वर्कशीट में अगर हम देखें जिसमें डेटा आप एंटर करते हैं वो कहलाता है दोस्तों सेल। क्या कहलाता है दोस्तों? सेल कहलाता है। वर्कशीट का बेसिक यूनिट जिसमें आप डेटा एंटर करते हैं वो कहलाता है दोस्तों सेल कहलाता है, ठीक है। कैसे लगे दोस्तों आज के क्वेश्चन? कुछ चीज़ें प्रीवियस चीज़ें जो प्रीवियस वीडियो को मैंने आपको करेक्ट करा दिया, आप सभी थोड़ा सा उसे अपडेट कर लीजिएगा, ठीक है। बाकी मैं कमेंट कर दिया मैंने, फिर से मैं एक बार बता देता हूँ, ठीक है। चलिए यहाँ पे अगर हम देखें तो आप सभी दोस्तों कमेंट कीजिएगा आपने कितने करेक्ट किए, क्वेश्चन आपको इंपॉर्टेंट लगे कि नहीं, क्योंकि क्वेश्चन अगर हम देखें तो इसी तरह से पूछे जा रहे हैं और ये एक तरह से अनुमानित एंड एक्सपेक्टेड आपके वीडियो रहता है जो हमारा यहाँ पे। तो दोस्तों नेक्स्ट डे जिस दिन भी आपका एग्जाम है, all the best for exam, and आप सभी कमेंट करके जरूर बताएं कि आपका एग्जाम कब है। और दोस्तों वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर किया करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा जिससे आने वाले वीडियो आपको मिलते रहें, क्योंकि अभी आपके कई दिनों एग्जाम चलने वाला है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, thank you.